नमस्कार साथियों, इस video में कक्षा बारह उत्तर प्रदेश बोर्ड का Samajshastra नाम का जो विषय है उसके 2020 के sample paper के बारे में चर्चा करेंगे और इस sample paper के माध्यम से थोड़ा सा इस बात के लिए सहयोग मिल जाएगा कि 2020, 21, 2022, 23 और अन्य आगे की परीक्षाओं के लिए ये किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसका हमें थोड़ा सा आइडिया मिल जाएगा। तो बहुत छोटा सा video रहेगा। इस प्रकार के अन्य video भी डाल दिए हैं, उसको देखने के लिए channel ko turant का turant subscribe kijiye और बेल आइकन को क्लिक कर दीजिए ताकि सभी notification मिलते रहें और पुराने video के आपको लिंक आपको प्राप्त होते रहें। समय तीन घंटा पंद्रह मिनट का है, पूर्णांक सौ मिनट का है। निर्देश यहाँ पर दिए हुए हैं, आप इसको आराम से पॉज करके पढ़ सकते हैं। बहुविकल्पीय प्रश्न दिए गए हैं जिसमें एक से दस तक बहुविकल्पीय प्रश्न पूछे गए हैं। जैसे राष्ट्रवाद का जन्म किसके परिणाम स्वरूप हुआ, तो राष्ट्रवाद का जन्म उपनिवेशवाद के परिणाम स्वरूप हुआ। भारतीय संविधान में किस अनुच्छेद में अस्पृश्यता का अंत किया गया, तो अनुच्छेद सत्रह है। ये जितने भी video बहुविकल्पीय प्रश्न है, अति लघु उत्तरीय प्रश्न है, लघु उत्तरीय प्रश्न है, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न है, जितने भी टाइप के क्वेश्चन हैं सभी का अलग से बाकायदे डिटेल्ड video बना करके इस पर अपलोड करेंगे। तो वो सभी video पाने के लिए channel ko turant का turant subscribe kijiye और अपने सभी साथियों के साथ शेयर भी कीजिए ताकि उनको भी इस video का लाभ प्राप्त हो सके। तीसरा क्वेश्चन, किसके प्रयासों से सती प्रथा का अंत हुआ, तो डॉक्टर राजा राम मोहन रॉय के माध्यम से हटाइए। चौथा है, भारतीयों को सरकारी अभिलेखों तक पहुंच बनाने के लिए सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित किया गया, तो दो हज़ार पाँच में पारित किया गया था। पांचवा, मैं मशीनों के प्रति पागलपन का विरोधी हूँ लेकिन मशीनों का विरोधी नहीं हूँ, ये किसने कहा था? महात्मा गांधी साहब ने कहा था। राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना कब की गई थी, तो राज्य पुनर्गठन आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन में की गई थी, इसमें तिरपन दिया ही नहीं हुआ है। तो जो भी ये क्वेश्चन है उसका डिटेल्ड में video बना करके इस पर अपलोड करेंगे। अभी खाली क्वेश्चन आप देख लीजिए समझने के लिए किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सातवां क्वेश्चन है तिहत्तरवें चौहत्तरवें संविधान संशोधन के बारे में, भूमि सुधार कानून के बारे में, उदारीकरण का संबंध किससे है, तो उदारीकरण का संबंध आर्थिक नीतिगत निर्णयों से है। दसवां, भारत में वाणिज्यिक मोबाइल सेवाएं प्रारंभ कब से हुई थी, तो उसके बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। फिर अति लघु उत्तरीय प्रश्न तीन नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है ये, जैसे सांप्रदायिकता का अर्थ क्या है, सांप्रदायिकता किसे कहते हैं। फिर प्रथम पिछड़ा वर्ग आयोग कब मना बना तथा इसकी अध्यक्षता किसने की। फिर सत्य शोधक समाज की स्थापना किसके द्वारा और क्यों की गई। फिर संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं का स्थान दिया गया, तो आपको पता होगा बाईस भाषाओं के बारे में जानकारी दी गई है। इस इसके भाषा संबंधी भी दो तीन video बनाए हैं हिंदी भाषा से संबंधित, तो उसको भी आप देख सकते हैं। फिर भारत में नगरीकरण के प्रभाव क्या पड़े, तो इसके लिए तीन क्वेश्चन का पूछा गया है आपका। फिर संस्कृतिकरण से आप क्या समझते हैं, यह अवधारणा किसके द्वारा दी गई, तीन नंबर का भी। पश्चिमीकरण की विशेषताएं क्या हैं, यानी वेस्टर्नाइजेशन। फिर औद्योगिकरण द्वारा भारत में क्या परिवर्तन हुए। फिर स्वतंत्रता से पूर्व भारत में उद्योग किन किन नगरों तक सीमित थे। फिर बीसवां, भूमंडलीकरण से क्या राजनीतिक परिवर्तन हो रहे हैं, यानी ग्लोबलाइजेशन से क्या कोई पॉलिटिकल चेंजेस हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं।
बिल्कुल हो ही रहा है, जो भी ग्लोबलाइजेशन की वजह से ही अमेरिका में जो भी पॉलिटिकल चेंजेस होते हैं तो भारत के ऊपर उसका कहीं ना कहीं प्रभाव पड़ता ही है। फिर लघु उत्तरीय क्वेश्चन पूछे गए हैं, जैसे इक्कीसवां स्त्री पुरुष अनुपात का क्या अर्थ है, भारत में घिरते हुए स्त्री पुरुष अनुपात के लिए उत्तरदायी कारकों का वर्णन कीजिए। इसमें मजे की बात यह है कि आप समाजशास्त्र का क्वेश्चन पेपर देख रहे हैं, लेकिन अगर भूगोल और अर्थशास्त्र अच्छे से तैयार कर लेंगे तो ये समाजशास्त्र में बहुत ज़्यादा हेल्प भी करेगा। यानी कि समाजशास्त्र, अर्थशास्त्र और नागरिक शास्त्र भी और भूगोल, ये सारे एक तरीके से इंटरमिंगल्ड हैं, इंटरलिंक्ड हैं। इन सब की तैयारी अगर समग्रता के साथ करेंगे तो हर एक सब्जेक्ट में भी आपको सहयोग करेगा। बाईसवां, बाजार एक सामाजिक संस्था है, स्पष्ट करें। क्षेत्रवाद को समझाते हुए इसके कारणों को स्पष्ट करें। चौबीसवां, हित समूह यानी दबाव समूह, जिसको प्रेशर ग्रुप्स बोलते हैं, जैसे आरएसएस हो गया, बहुत सारे ऐसे तमाम धार्मिक दबाव समूह होते हैं और कई प्रकार के छात्र संघ वगैरह होते हैं, ये भी दबाव समूह का काम करते हैं। तो हित समूह या दबाव समूह को परिभाषित करते हुए समझाइए कि यह प्रकार्यशील लोकतंत्र का अभिन्न अंग है। पच्चीसवां, हरित क्रांति का अर्थ बताते हुए कृषक समाज पर पड़ने वाले इसके प्रभावों का उल्लेख कीजिए। हरित क्रांति से अक्सर क्वेश्चन पूछे जाते हैं अर्थशास्त्र में भी। इसमें ये बताना है कि समाज पर हरित क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। कई बार ऐसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं कि पर्यावरण पर हरित क्रांति का क्या प्रभाव पड़ा। फिर छब्बीसवां, जनसंचार माध्यम के रूप में क्या रेडियो की भूमिका खत्म हो रही है, अपने विचार प्रस्तुत करें। तो रेडियो की भूमिका बहुत ज़्यादा बढ़ रही है अभी लॉकडाउन के समय और कोरोना काल के समय में भी रेडियो बहुत ज़्यादा प्रासंगिक हो चला है, तो इसकी तो भूमिका खत्म नहीं होगी कभी भी। लेकिन भाई जनसंचार के बहुत सारे अनेक माध्यम आ गए हैं, मोबाइल फ़ोन आ गया है और तरह तरह की चीज़ें आ गए हैं, जिसके कारण से हो सकता है कि रेडियो की उपयोगिता धीरे धीरे समाप्त हो जाए, लेकिन रेडियो की उपयोगिता है, उसकी बहुत ज़्यादा प्रासंगिकता है। फिर दीर्घ उत्तरीय प्रश्न पूछा गया है कि परिवार से आप क्या समझते हैं, इसके प्रमुख स्वरूपों की व्याख्या कीजिए अथवा करके जाति व्यवस्था को परिभाषित करिए, इस व्यवस्था के बाध्यकारी नियमों का उल्लेख कीजिए। आठ नंबर का क्वेश्चन पूछा जाता है दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में। फिर अट्ठाईसवां, सामाजिक सर्वेक्षण किसे कहते हैं, इसके प्रमुख उद्देश्य बताइए अथवा साक्षात्कार से आप क्या समझते हैं, यानी कि जो इंटरव्यू होता है, इंटरव्यू से आप क्या समझते हैं, सामाजिक अनुसंधान की प्रविधि के रूप में साक्षात्कार के उद्देश्य बताइए। फिर आखिरी क्वेश्चन उनतीसवां क्वेश्चन पूछा गया कि सामाजिक आंदोलन की अवधारणा स्पष्ट करें तथा इसके विभिन्न प्रकार बताइए अथवा जनजातीय आंदोलन स्पष्ट करते हुए इन आंदोलनों के प्रमुख कारणों की व्याख्या करें। तो आंदोलन जो है बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, वो दो हज़ार बीस इक्कीस के पाठ्यक्रम में भी आ ही रहा है। तो ये क्वेश्चन थे इसमें, और हर एक क्वेश्चन, जितने भी क्वेश्चन हैं, ऑल क्वेश्चन सभी के बारे में डिस्कस करेंगे डिटेल से, कोई भी पॉइंट नहीं छोड़ेंगे। तब डिटेल से हर एक क्वेश्चन का चर्चा करेंगे। तो वो सारे वीडियो पाने के लिए चैनल को तुरंत का तुरंत सब्सक्राइब कीजिए और अपने सभी साथियों के साथ इसको शेयर कीजिए ताकि उनको भी इसका लाभ मिल सके। तो इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, नमस्कार।